आज का मेडिकल टॉपिक है unconscious patient, Coma patient. जैसा कि आपने सुना होगा कि काफ़ी पेशेंट कोई ना कोई इंजरी या किसी अदर कारण Coma में चले जाते हैं, उनका इलाज क्या होगा? उनका इलाज देखिए एक्सटर्नल मेंटेनेंस पर डिपेंड करता है, जो कि डॉक्टरी इलाज है। उनका खाना राइल्स ट्यूब से दिया जाता है, यूरिनेशन एक्सेट्रा आपने देखा होगा कि यूरिनरी ब्लैडर के द्वारा किया जाता है। और यदि सांस में प्रॉब्लम को जो सॉल्व किया जाता है वो ट्रैकियोस्टमी, ट्रैकियल ट्यूब डालकर किया जाता है, जिससे आराम से सांस आना जाना कर सके। इन सब के बावजूद इस सिस्टम को इंक्यूबेटर और जो कि मॉनिटर पर उसकी रीडिंग आती रहती है, कनेक्टेड कर देते हैं और पूरे सिस्टम को वॉच करते रहते हैं और जिस वजह से हुआ है उसका ट्रीटमेंट कंटिन्यू रखते हैं। कभी-कभी पेशेंट बहुत जल्दी होश में आ जाते हैं और कभी-कभी इलाज काफ़ी लंबा खिंच जाता है। कितने ही लोग ये कहते हैं कि इसका इलाज क्या है, डॉक्टरों से भी पूछते हैं और सभी लोगों से वार्तालाप करते हैं, आखिर क्या किया जाए यदि पेशेंट Coma में बहुत लंबे समय तक चलता रहता है। तो चाहे तो डॉक्टर हों और चाहे सिविलियन हों, सब यही बोलते हैं कि भगवान पर सब कुछ निर्भर है। और देखो, भगवान पर निर्भर है भी, कुदरत ने हम सबको बनाया है और यदि आप डिटेल में देखें तो आपका जो ये सांस होता है उसको 50 परसेंट वो हमेशा अपने पास रखता है। अब आप ये कहेंगे कि 50 परसेंट कैसे? देखो, सांस के दो पार्ट होते हैं, एक बाहर निकलने वाला और एक अंदर आने वाला। तो जब बाहर निकलता है सांस तो अंदर वाला भगवान के पास होता है और वाइस वर्सा और इसका अपोजिट। यानी कहने का मतलब ये है कि जो ये आपकी जो कॉन्शियसनेस है, ये भगवान से हमेशा कनेक्टेड रहती है। ये आत्मा बोलो या एनर्जी बोलो, ये सब कुछ उसी की मर्ज़ी से चलता है। आप जो कर्म करते हैं वो भी उसी की मर्ज़ी से करते हैं। उसका फल आपको भोगना है। कुछ काम जाने अनजाने में खराब हो जाते हैं, कुदरती वाच करती है कि ये क्या करता है, क्या नहीं करता, और उसके अनुसार उसका फल देती रहती है। और ये सब एज ए संस्कार हमसे हमेशा चिपका रहता है, ये पीछा नहीं छोड़ता। ये इस जन्म की भी बात है, आगे के जन्म की भी बात है। आपकी ड्यूटी बनती है, आप कर्म करते रहें, ज़्यादा विचार ना करें, वाच करते रहें, साक्षी बन जाएँ। बस भगवान पर भरोसा रखें और अपना काम करते रहें। कर्मों की जो फाइट होती है वो कंटिन्यू चलती रहती है लाइफ में, और जैसे कर्म आदमी करता रहता है उसका फल यहाँ पर और वहाँ पर सब जगह मिलता रहता है। तो इसलिए कोई भी हो, अंदर का हो या बाहर का हो, डॉक्टर हो या और कोई हो, सब ये कहते हैं कि आप चुपचाप बैठे रहो और वाच करते रहो, बाकी सब भगवान पर छोड़ दो। हम जितना कर सकते थे वो हमने कर दिया। सबका एक ही आंसर मिलता है और आंसर है भी सही, इसके सिवा कोई और आंसर हो भी नहीं सकता। धन्यवाद। वीडियो लंबी हो रही है, छोटी कर रहा हूँ। आपको यदि मेरे व्यू उचित लगे हों तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दूसरों को बताएं, समझाएं और सब कुछ उस पर छोड़ दें। किस पर? भगवान पर। धन्यवाद। Thank you.